जब माने पूछा लिखने लगा है तू, जब माने पूछा लिखने लगा है तू, तो मैंने कहा, जिन्दगी के पहले अक्षरों को, आप ही ने तो हाथ पकड़ कर लिखाया है। कुछ नाराज थी उस दिन, कुछ नाराज थी उस दिन, बोली बहुत बोलने भी लगा है तू, तो मैंने कहा, जिन्दगी के पहले शब्दों का मतलब आप ही ने तो बतलाया है। कुछ और देर रूठना चाह रही थी शायद, कुछ और देर रूठना चाह रही थी शायद, बोली जवाब भी देने लगा है तू, तो मैंने कहा, जिन्दगी के सारे अटपटे सवालों का जवाब आप ही से तो पाया है। आखिर मुस्कुराही थी। तो मैंने मन ही मन सुचा कि ये वो मुस्कुराहट है जिसने सिर्फ मेरी खुशी के लिए अपना हर एक आशु चुपाया है। बेड़ से घर आया उस शाम, आते ही भोली भूका होगा। बाद में पापा ने बताया, इसने खुद कुछ नहीं खाया है। जितना लिखू हूँ, उतना कम है आपके बारे में जिन्दगी के पहले एक्षरों को आप ही ने तो हाथ पकड़ कर लिखाया है। बे हिसाब शिक्वे हैं मुझे ओश शक्स से, जो सुबह जल्ली उठता है ताकि मैं चैन से सो सकूँ, जो मेरी हर ख्वाहिश पूरी करता है, इससे पहले कि मैं रो सकूँ। बे हिसाब शिक्वे हैं मुझे ओश शक्स से, जो मुझे मुझे से भी जादा जानता है, उससे पूछोगे अगर तुम, उससे पूछोगे अगर तुम, तो वो मुझे अपना सबसे अच्छा दोस मानता है। बे हिसाब शिक्वे हैं मुझे ओश शक्स से, जो मेरे लिए अपनी हैसियत से भी लड़ रहा है, पापा बस बे वज़े ही आपको आज गले लगाने को जी कर रहा है। क्योंकि इस सब में क्योंकि इस सब में वो शक्स अपने आपको पीछे छोड़ देता है ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ वो अपने आपको पीछे छोड़ देता है ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ वो अपने सपनों से रोज हारता है ताकि मैं इस दुनिया से लड़ सकूँ वो भी क्या वक्त था जब पेट मेरा भरना जिम्मेदारी उस मा की होती थी वो भी क्या वक्त था जब पेट मेरा भरना जिम्मेदारी उस मा की होती थी उसकी भी गजब मिस्ट्री थी न जाने कब जगती थी न जाने कब सोती थी उस मा के स्वाद को याद करके टेस्टी से सपनों मख होते हैं चलो आज फिर बिना अलाम लगाए सोते हैं वो आखे लगाए कभी लैपटॉप पर तो कभी हॉमवर्क पर रोज रात को जागना नहो वो बस्ता उठाए कभी स्कूल का तो कभी ओफिस का रोज सुबह भागना नहो कल सुबह की चिंता छोड़ आज की नीद में खोते हैं चलो आज फिर बिना अलाम लगाए सोते हैं